Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं अनदर वीडियो। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश का जनरल नॉलेज जो कि रिलेटेड है हिमाचल प्रदेश की बाउंड्रीज से और हिमाचल प्रदेश के साथ जुड़े हुए राज्यों से। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है और आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश के top -20 क्वेश्चन। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आप हमारे चैनल के ऊपर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे कि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और हमारा एक और न्यू चैनल हमने बनाया है NCERT chemistry. तो जो भी मेडिकल स्ट्रीम से हैं, नॉन मेडिकल स्ट्रीम से हैं, वो उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर कोई प्लस वन और प्लस टू का स्टूडेंट भी है वो भी उसे सब्सक्राइब कर सकता है, क्योंकि हम इसमें आपके लिए प्लस वन और प्लस टू की हर एक कंसेप्ट को एकदम डिटेल में टॉपिक वाइज जितने भी प्रेजेंट हैं सारे के सारे उन सभी को डिस्कस करेंगे। तो आप हम उस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा जो मनोबल है उसे बढ़ाइए ताकि हम वहाँ पर और अधिक वीडियो अपलोड कर सकें। तो इस चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके उसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। हमारे पास पहला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में मध्य समुद्र तल से ऊपर ऊंचाई की परास क्या है? यानी यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश की जो हाइट है वो समुद्र तल से कितनी है। तो वो है हमारे पास three fifty two seven zero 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 metre, यानी 350 से लेकर 7000 मीटर तक जो है हिमाचल प्रदेश की हाइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश के डैश डैश जिला को जम्मू कश्मीर राज्य की सीमा स्पर्श करती है। तो कौन सी सीमा है जो जम्मू कश्मीर राज्य को स्पर्श करती है? वो है हमारे पास चंबा डिस्ट्रिक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 3, हिमाचल प्रदेश के उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है? कि जो हमारे पास हिमाचल प्रदेश है उसके उत्तर दिशा में कौन सा राज्य स्थित है, यानी उत्तर में। तो उत्तर में जो है हमारे पास वो है जम्मू व कश्मीर। नेक्स्ट हमारे पास कौन सा राज्य जम्मू कश्मीर का दक्षिणी पड़ोसी है? कि जो जम्मू कश्मीर है हमारे पास ऊपर, उसका कौन सा राज्य जो दक्षिणी पड़ोसी है? तो अगर आप इस तरह से देखोगे तो नीचे की तरफ जो है वो हमारे पास हिमाचल प्रदेश आता है। तो जम्मू कश्मीर का जो दक्षिणी पड़ोसी है वो है हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 5, कितने राज्य और केंद्र शासित क्षेत्र है जिनकी सीमा हिमाचल प्रदेश के साथ जुड़ी है? यानी कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है जिनकी सीमा जो है हिमाचल प्रदेश के साथ जुड़ी है? तो यहाँ पर जो टोटल है हमारे पास वो है फाइव। तो ऑप्शन यानी हिमाचल प्रदेश की जो सीमा है वो फाइव राज्यों के साथ लगी हुई है। नेक्स्ट है हमारे पास हिमाचल प्रदेश जम्मू के डैश डैश में स्थित है। तो जम्मू के हिमाचल प्रदेश कहाँ पे स्थित है? वो स्थित है आपके पास दक्षिण में। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास हिमाचल प्रदेश में यह एक राज्य स्थित है। सॉरी, हिमाचल प्रदेश के दक्षिण में कौन सा राज्य स्थित है? तो अगर आप हिमाचल प्रदेश लोगे तो यहाँ दक्षिण में यानी नीचे की तरफ, तो नीचे की तरफ कौन है? हरियाणा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका आपके पास राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number seven eight. Question number eight है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश के पूर्व में कौन सा सीमावर्ती राष्ट्र है? तो हिमाचल प्रदेश के पूर्व में कौन सा सीमावर्ती राष्ट्र है हमारे पास? तिब्बत और चीन। Option C is the right answer. Question number nine है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला सबसे ज़्यादा जिलों से सीमा बनाता है? कौन सा राज्य है जिसकी सबसे ज़्यादा सीमाएं टच है? वो है हमारे पास मंडी। जो मंडी है वो सबसे ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट के साथ टच है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश कितने देशांतर पर स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश जो स्थित है वो है seven five degree forty five radius से seventy five degree zero four radii पूर्व तक। तो ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश के किस जिले की सीमा पंजाब के रोपड़ से लगती है? तो कौन सा जिला है जिसकी सीमा पंजाब के रोपड़ के साथ लगती है? तो वो है हमारे पास बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट। बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट जो है वो पंजाब के रोपड़ से लगती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश का कुल्लू जिला किन पाँच राज्यों सॉरी पाँच जिलों से घिरा हुआ है? तो हम आपको पहले मैप के थ्रू ये सारा डिस्कस करवा चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो ना देखी हो तो प्लेलिस्ट का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से जाकर उसे देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में हमारे second channel N C E R T chemistry का लिंक भी वहाँ पे गिवन है, तो आप वहाँ से जाकर उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप केमिस्ट्री पढ़ना चाहते हैं।
तो अगर आप कुल्लू देखोगे तो कुल्लू जो है वो लगा हुआ है आपका लाहौल स्पीति के साथ, किन्नौर के साथ, शिमला के साथ, मंडी के साथ और कांगड़ा के साथ। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका आपके पास राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारे पास, किस जिले की सीमा पंजाब के साथ जुड़ी हुई नहीं है? तो आपको यहाँ बताना है कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट जो है जिसकी सीमा पंजाब के साथ नहीं जुड़ी। कांगड़ा भी पंजाब के साथ लगा हुआ है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जो सिरमौर है हमारे पास वो पंजाब के साथ नहीं जुड़ा हुआ। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका आपके पास राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास, किस जिले की सीमा जम्मू कश्मीर राज्य को स्पर्श करती है? तो कौन सा राज्य है सॉरी जिसकी सीमा जो जम्मू कश्मीर को स्पर्श नहीं करती? तो अगर आप देखोगे तो जो चंबा डिस्ट्रिक्ट है उसकी सीमा जो है जम्मू कश्मीर को स्पर्श करती है और लाहौल का एरिया भी जम्मू कश्मीर को स्पर्श करता है। तो यहाँ पे राइट आंसर है आपको कांगड़ा। कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट जो है जम्मू कश्मीर को टच नहीं करती क्योंकि कांगड़ा जो है लाहौल सॉरी चंबा के एकदम नीचे है। नेक्स्ट है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश के जिले की सीमा सिरमौर, उत्तराखंड, सोलन और मंडी के साथ लगती है। कि कौन सा जिला है हिमाचल प्रदेश का जिसकी सीमा सिरमौर, उत्तराखंड, सोलन और मंडी के साथ लगती है? तो वो है हमारे पास शिमला। ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश कितने अक्षांश पर स्थित है? पहले हमारे पास देशांतर थे, अब यहाँ पे पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश कितने अक्षांश पर स्थित है। तो हिमाचल प्रदेश जो है वो 30 डिग्री 22 रेडियाई से 33 डिग्री 12 रेडियाई उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। Option A is the right answer. Next हमारे पास क्वेश्चन नंबर 17, कौन सा राज्य हिमाचल प्रदेश के पश्चिम में स्थित है? तो कौन सा राज्य है जो कि हिमाचल प्रदेश के पश्चिम में स्थित है? वो है हमारे पास पंजाब राज्य। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 18, बिलासपुर जिले की सीमा किस जिले को स्पर्श नहीं करती? हमारे पास ऑप्शंस हैं सोलन, मंडी, सिरमौर, ऊना। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हमारे पास वो है सिरमौर।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश के दक्षिण पूर्व में कौन सा राज्य स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश के दक्षिण पूर्व में जो राज्य स्थित है वो है हमारे पास जम्मू कश्मीर, सॉरी उत्तराखंड। दक्षिण और पूर्व में तो वो है आपके पास, ये तो आपके पास उत्तर में आएगा और दक्षिण में जो आपके पास उत्तराखंड है। दक्षिण पूर्व में, पूरे दक्षिण में आपके पास हरियाणा आएगा, ऐसे आपके पास उत्तराखंड है। नेक्स्ट हमारे पास हिमाचल प्रदेश की कौन सी दिशा में स्थित है? हिमाचल प्रदेश जो है पंजाब की कौन सी डायरेक्शन में स्थित है? अगर आप पंजाब लोगे तो इस साइड यानी पूरब में, तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर है। गाइस काफ़ी टाइम ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि हिमाचल प्रदेश कौन सी साइड में स्थित है, हिमाचल प्रदेश का कौन सी डिस्ट्रिक्ट किन राज्यों को टच करती है, किन डिस्ट्रिक्ट्स को टच करती है। तो ये काफ़ी ज़्यादा important क्वेश्चन है हर एक पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इस वीडियो को ध्यान से देखें और अगर आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल के ऊपर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इस वीडियो में इतना ही है, नेक्स्ट वीडियो में हम आपके लिए नेक्स्ट टॉपिक लेके आएंगे। तब तक के लिए thank you, have a nice day.